Good evening everyone. A very good evening to all of you bachcho and welcome back to Kreatryx YouTube channel. We are live in the Lakshya Batch 2.0 Control Systems. तो बेटा वापस आ गए हैं आपके लिए सेकंड लेक्चर लेके इस सीरीज का। कल हम लोगों ने एक धमाकेदार शुरुआत की थी कंट्रोल की और काफी अच्छा रिस्पॉन्स रहा आप लोगों का। जैसा मैंने देखा कि व्यूज काफी अच्छा आया, तो that means कि students are interested, they are actually watching it. लेकिन बेटा ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लोग कंसिस्टेंसी बनाए रखें। आप लोगों को डेली बेसिस पे इतना ज्यादा कंटेंट नहीं मिलेगा कि आप ओवरवेल्म हो जाओ, आप एकदम ही उसको फॉलो ना कर पाओ। ग्रेजुअली चलेंगे और चीजों को कंसाइज वे में करेंगे। कंसाइज वे में ऐसे कि जबरदस्ती का रायता नहीं फैलाएंगे कि जबरदस्ती हम किसी टॉपिक को ज्यादा से ज्यादा ड्रैग करें। आपको हर टॉपिक में उतना अमाउंट ऑफ कंटेंट, उतना अमाउंट ऑफ नॉलेज दिया जाएगा which is necessary to crack any exam. कोई भी एग्जाम जहां control system आता है उसे क्रैक करने के लिए जितना आपको इंफॉर्मेशन की जरूरत है उतना दिया जाएगा, ताकि आप लोग इस सब्जेक्ट को बार-बार रिवाइज भी कर पाओ और इस सब्जेक्ट को रिटेन कर पाओ। अगर बहुत ज्यादा रायता फैला देंगे तो फिर क्या होता है ना कि बाद में चीजें याद रखना बहुत टफ हो जाता है और उनको फिर आप एग्जाम तक लेके नहीं जा पाते हो। अभी तो बहुत अच्छा लगता है कि ये भी पता चल गया, वो भी पता चल गया, लेकिन इवेंचुअली बेटा प्रॉब्लम gate के अंदर सबसे बड़ा यही है कि 1000-1200 घंटे का सिलेबस है और 1000-1200 घंटे का सिलेबस कोई भी बच्चा एट अ टाइम अच्छे से step by step point to point याद रख पाए बहुत टफ हो जाता है। ठीक है, तो आज मैं जो है ना आपको control system का प्रीरिक्विजिट कराने वाला हूं, that is Laplace transform, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने सिग्नल नहीं कवर किया होगा कंट्रोल में आने से पहले। तो चलो यार शुरू करते हैं। Let me start by introducing myself. My name is Ankit Goyal. I have obtained All India Rank 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself and currently I am working as a director at Unacademy for the GATE department. अब मेरे बारे में देखो यार, मेरे सारे बच्चे तो ये जानते ही हैं, लेकिन क्या होता है जब भी हम नए इनिशिएटिव्स लाते हैं तो बहुत सारे बच्चे होते हैं जो हमारे साथ पहली बार जुड़ते हैं, जो इस चैनल के बारे में पहली बार जानते हैं। तो उन बच्चों के लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि उनके एजुकेटर कौन है। दूसरी बात पता है क्या यार, मैं ये मानता हूं कि इस चैनल ने इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स की लाइफ में जितना मेजर चेंज लाया होगा ना, शायद और कोई चीज कभी लाई ही ना हो। ठीक है, आज की डेट में बेटा कॉलेज का हर बच्चा जो इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ रहा है वो इस चैनल के माध्यम से अपनी नॉलेज को ना ही तो डीप कर रहा है, बल्कि साथ-साथ कॉलेज के एग्जाम्स में भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी मचा रहा है, अच्छी जॉब भी पा रहा है। तो जो बच्चे इस चैनल से जुड़े हैं, they are basically creating records.
है ना। एक नई तरह का हम लोग देख रहे हैं इंजीनियर बनते हुए, जहां अब एक प्राइवेट कॉलेज के बच्चे को या फिर एक एकदम लोकल कॉलेज के बच्चे को भी ना उतना नॉलेज है कि वो अपनी इंजीनियरिंग समझता है, ना सिर्फ समझता है बल्कि इंटरेस्ट भी ले रहा है यार। आप ये देखो, इंटरेस्ट भी आ रहा है बच्चों को आज की डेट में इंजीनियरिंग करने में, क्योंकि कंसेप्ट समझ आने शुरू हो गए ना, चीजों का प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस दिखने लगा, ये समझ आना शुरू हो गया कि इंजीनियरिंग चीज क्या है। पहले क्या होता था कि यार बस रट लो, किसी तरह से एग्जाम पास कर लो, लेकिन अब आप आज की डेट में देखो तो बच्चे पढ़ना चाहते हैं, बच्चे सीखना चाहते हैं, खुद डिमांड करते हैं हमको ये सिखाओ अच्छे से। और देखो यार, इसी के अंदर आपके लिए ना मेरे पास सारी की सारी अपनी स्पेशल क्लासेस भी हैं। जो भी मैंने स्पेशल क्लासेस आज तक डिलीवर की है ना यार Unacademy प्लेटफॉर्म पे, वो आप जाइए। और अगर आप Unacademy ऐप नहीं रखे हैं बेटा अपने फोन में तो Unacademy ऐप डाल लो, आपकी तैयारी में बहुत ज्यादा मददगार साबित होगी। कल मैंने आपको कोर्स के स्ट्रक्चर में भी समझाया था कि मैं आपके लिए कुछ स्पेशल क्लासेस में प्रैक्टिस सेशन लगा दूंगा, कंट्रोल के कुछ क्विजेस लगा दूंगा, लेकिन ये सारी चीजें Unacademy ऐप पे होंगी। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की इच्छा भी होगी यार टेस्ट देने की, जो चीजें आप सीख रहे हो उसका प्रॉपर गेट इंटरफेस पे आप टेस्ट देना चाहोगे। अगर ये सारी चीजें आप चाहते हो बेटा तो आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ आपके फोन में Unacademy ऐप रखना है। और Unacademy ऐप पे कोई भी चीज कभी भी अगर अनलॉक करनी है तो इस लिंक के अंदर ही ताला की चाबी है बेटा, that is Ankit ESE. Unacademy के हर ताले की एक चाबी है अंकित ईएसई। जहां कोई चीज ओपन ना हो रही हो, कोड मांग रहा हो, लगा देना अंकित ईएसई। ठीक है, चलो तो शुरू करें यार। आज हम लोग बात करेंगे laplace transform की। किसके बारे में बात करेंगे? laplace के बारे में। बहुत सारे बच्चों को यार देखो एक बेसिक आइडिया होगा laplace का, मैं ऐसा भी नहीं कहता आपको पता ही नहीं होगा कैसे होता है क्या होता है, ऐसा नहीं है, पता आपको होगा, लेकिन कोशिश करूंगा कि आपकी नॉलेज को थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल पे लेकर के जाऊं और laplace इस वे में हम कवर करें कि आगे जब मैं आपको राउथ हर्विट्स क्राइटेरिया कराऊं या फिर मैं आपसे स्टेबिलिटी की बात करूं तो मैं यहां से जो laplace के बेसिक हम पढ़ रहे हैं ना उनको कोरिलेट कर पाए। यानी देखो क्या है, control system की जो जड़ें हैं ना वो कहीं ना कहीं सिग्नल सिस्टम में जाती हैं, स्पेशली laplace में जाती हैं। तो जब आप laplace अच्छा कर लेते हो और फिर control system उससे रिलेट करके पढ़ते हो तो आपको फीलिंग अलग लेवल पे आती है। देखो क्या होता है बेटा, जब भी कभी इंजीनियरिंग आप पढ़ाई कर रहे हो तो कभी भी ना एक एक सब्जेक्ट को इंडिपेंडेंटली तैयार मत करो। आप सब्जेक्ट्स के बीच का लिंक देखो, सब्जेक्ट्स के बीच का रिलेशन देखो। जितना ज्यादा इस रिलेशन को एक्सप्लोर करोगे उतना आपको जो है ना पूरी इंजीनियरिंग एक कहानी की तरह नजर आएगी, एक बहुत ही ब्यूटीफुली रिटर्न स्टोरी की तरह समझ में आएगी कि सारी चीजें ना एकदम इंटरलिंक्ड है, कोई भी चीज ऐसी नहीं है which is not a part of the system. आपको समझ आएगा यही सब्जेक्ट्स क्यों एग्जिस्ट करते हैं, इन सब्जेक्ट्स का महत्व क्या है। वरना तो अगर ऐसे देखो तो इंजीनियरिंग में यार 20-25 सब्जेक्ट पढ़ते हो, सारे अलग-अलग दिशाओं में जाते हैं, लेकिन सबके अंदर ना एक कॉमन थीम होता है, कुछ कॉमन कंसेप्ट्स होते हैं जो आपकी नॉलेज को नेक्स्ट लेवल लेके जाते हैं। तो चलो यार शुरू करते हैं फिर laplace.
तो यार laplace transform क्या है? देखो laplace transform एक ऐसा मैथमेटिकल टूल है जिसका सबसे ज्यादा एप्लीकेशन पता है कहां आता है? डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करने में। अब मैं इतना तो उम्मीद करके चलूंगा कि आपको पता है डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होती है, बट डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करने में laplace हमारी काफी ज्यादा मदद करता है। और कौन सी डिफरेंशियल इक्वेशन बेटा? लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है ना, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। अब ये करता क्या है? देखो laplace का फायदा ये होता है कि जो भी डिफरेंशियल इक्वेशन होती है, जैसे d square y by d t square, ये इसको कन्वर्ट कर देता है एक एल्जेब्रिक इक्वेशन में। एल्जेब्रिक इक्वेशन में क्या होता है, जितने ऑर्डर का डेरिवेटिव होता है ना, उतनी s की पावर बन जाती है। जैसे अगर d square y by d t square है तो s स्क्वायर वाई एस हो जाएगा, जिससे कि डेरिवेटिव गायब हो जाएगा। और एक चीज तो मेरे हिसाब से सभी बच्चे अग्री करेंगे कि solving a algebraic equation is much simpler as compare to solving a differential equation. Differential equation में यार आप निकालोगे पर्टिकुलर इंटीग्रल, आप निकालोगे कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, लंबा जाएगा सोल्यूशन। जितनी हायर ऑर्डर इक्वेशन होगी उतने ज्यादा आर्बिट्ररी कांस्टेंट आएंगे सोल्यूशन में। एक एक आर्बिट्ररी कांस्टेंट को निकालोगे यूजिंग द इनिशियल कंडीशन, बहुत लंबा और बहुत टिपिकल प्रोसेस होता है। इसीलिए इवन अगर gate exam में देखो, अगर डिफरेंशियल इक्वेशन का सवाल आ जाता है ना, तो बच्चे क्या प्रेफर करते हैं? बच्चे प्रेफर करते हैं ऑप्शन वेरिफिकेशन रेदर देन कि पूरा डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करें। क्यों? क्योंकि लेंदी प्रोसेस है, इतना टाइम किसी के पास नहीं है। तो उसी लेंदी प्रोसेस को काफी हद तक सिंप्लीफाई कर देता है हमारा laplace transform. ठीक है, काफी हद तक सिंप्लीफाई कर देता है हमारा laplace transform. तो ये क्या करता है, डिफरेंशियल इक्वेशन को एल्जेब्रिक इक्वेशन में कन्वर्ट करता है। तो देखो यही लिखा है, differential equation into algebraic equation, और फिर सिंपल एल्जेब्रिक रूल से उसे मैनिपुलेट करके सिंप्लीफाई करके हम लोग उसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं। तो ये one of the most important इसका एप्लीकेशन है। अब डेफिनेशन ऑफ laplace transform, देखो laplace transform कहां से आया, क्या हुआ, हमने बात की ना सबसे पहले एक एलटीआई सिस्टम की। ठीक है, ये क्या था, एक एलटीआई सिस्टम। सर ये एलटीआई सिस्टम क्या होता है यार, ये आप सिग्नल्स में पढ़ते हो है ना, बहुत ज्यादा इसमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, मैं फिर भी बता देता हूं। एलटीआई होता है लीनियर एंड टाइम इनवेरिएंट। ठीक है, सर ये लीनियर और टाइम इनवेरिएंट सिस्टम क्या होता है? देखो सिस्टम क्या है, सिस्टम एक ऐसी डिवाइस है जो कि एक इनपुट लेके आउटपुट दे दे। सिंपल सी बात है ना, इनपुट को प्रोसेस करके जो एक डिजायर्ड आउटपुट दे दे वही सिस्टम है। तो अगर मैं लीनियर की मैं बात करूँ बेटा, अगर मैं लीनियर की बात करूँ, मैं ब्रीफली आपको लीनियर और टाइम इनवेरिएंट का आइडिया दे रहा हूँ भाई। लीनियर की अगर मैं बात करूँ तो मैं ये कहता हूँ कि अगर इनपुट लगा x1t और इससे आउटपुट आया y1t, अगर इनपुट लगा x2t और इसका आउटपुट आया y2t। अब बेटा अगर आप एक ऐसा इनपुट लगाते हो जो इन दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन हो, अगर आप एक ऐसा इनपुट लगाते हो जो x1 और x2 से बना है, कैसे बना है ध्यान दीजिएगा, मैं लिखता हूँ c1 x1t plus c2 x2t और मान लो इसका आउटपुट आता है yt। तो सिस्टम लीनियर तब होता है बेटा जब ये जो आउटपुट आ रहा है ना, इनपुट्स को कंबाइन करके ये इनके इंडिविजुअल आउटपुट्स के कॉम्बिनेशन के बराबर हो जाए। बात को समझिएगा, इनपुट्स को जैसे कंबाइन किया है अगर उसी फॉर्म में, अगर उसी फॉर्म में आउटपुट कंबाइन हो जाए, then in that case it will be called as a linear system. ना सिर्फ आउटपुट कंबाइन हो जाए बेटा, लेकिन साथ साथ उसमें कोएफिशिएंट्स भी सेम रहे, यानी x1 और x2 का अगर c1 c2 coefficient है तो y1 y2 का भी c1 c2 coefficient होगा। राहुल बेटा आपका आंसर हो गया है चैट के अंदर, प्लीज आप जो है स्पैम ना करें प्लीज। अब अगला है भाई टाइम इनवेरिएंट। टाइम इनवेरिएंट पता है क्या बताता है? टाइम इनवेरिएंट हमको यह बताता है कि यार अगर देखो xt का आउटपुट yt आता है, तो अगर xt को शिफ्ट कर दिया जाए, यहाँ पे अगर टाइम शिफ्टिंग कर दी जाए तो आउटपुट में भी टाइम शिफ्टिंग आ जाएगी। ठीक है, तो यानी टाइम शिफ्टिंग सेम रहेगी between input and output. Time shift remain same between input and output. बात समझ में आई? मजा आया?
तो ये दो चीजें होती हैं जो कि मिलके बनाती हैं एक एलटीआई सिस्टम को। अब देखो control system के अंदर ज्यादातर जो हमारा डिस्कशन चलेगा ना वो एलटीआई सिस्टम के अराउंड ही चलेगा, यानी जिन सिस्टम्स का मैं एनालिसिस करूंगा, जिन सिस्टम्स के बारे में मैं स्टडी करूंगा, all of them will be LTI system. But जब हम लोग लास्ट चैप्टर में जाते हैं, लास्ट कह लो सेकंड लास्ट कह लो, स्टेट वेरिएबल के अंदर, वहां पे जाके ना आप टाइम वेरिएंट सिस्टम्स को भी स्टडी कर सकते हो। लेकिन शुरुआत में जितने भी सिस्टम स्टडी करोगे, चाहे रूट लोकस पढ़ लो, राउथ हर्विट्स पढ़ लो, ब्लॉक डायग्राम पढ़ लो, सिग्नल फ्लो ग्राफ पढ़ लो, everything is for a time invariant system. बात समझ में आई? अब बात है इसमें laplace ने क्या कर दिया। चलो ये तो मैंने आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दिया। अब बेटा laplace जो एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया, फोरियर के बाद, फोरियर एक साइंटिस्ट खुद भी थे ना, फोरियर के बाद एक थ्योरी दी। पहले तो फोरियर ने एक थ्योरी दी, फोरियर दे गए फोरियर सीरीज, फोरियर ट्रांसफॉर्म, उसके बाद laplace जी आए। laplace ने कहा भाई जो बातें तुमने की है ना मैं उन सबको जनरलाइज कर देता हूं, है ना। अब पूरा तो मैं नहीं बता रहा फोरियर की थ्योरी को कैसे इन्होंने जनरलाइज किया, बट अभी के लिए आप ये समझो। laplace ने क्या बोला भाई कि अगर आप यहां पे एक इनपुट लगाते हैं e to the power S T, तो आपको आउटपुट भी क्या मिलेगा, some constant into e to the power S T. इस डेफिनेशन को बोला गया, इस डेफिनेशन को बोला गया आइगन फंक्शन। क्या बोला गया? Eigen function. आइगन फंक्शन का मतलब होता है जब कोई फंक्शन इनपुट में लगे और एकदम उसी के जैसा आउटपुट पैदा हो जाए, which is multiplied by a some number, it may be a real number, it may be a complex number, है ना, तो उसे हम कहते हैं आइगन फंक्शन। तो इन्होंने क्या बोला बेटा, e to the power या फिर st की जगह ना आप एक काम करो, आप e to the power at लिख लो, ठीक है, फिर आपको लगेगा ना s तो वेरिएबल होता है, e to the power at। तो यहां पे इन्होंने क्या बोला, e to the power at is eigen function of LTI system, eigen function of LTI system, ठीक है, प्रोवाइडेड, क्या प्रोवाइडेड, कंडीशन भी डाल दी भाई, ऐसे ही नहीं चलेगा, provided A belongs to ROC of transfer function.
A belongs to ROC of transfer function. Sir ये आरओसी क्या है? बेटा आरओसी का मतलब होता है रीजन ऑफ कन्वर्जेंस। मैं आपको आगे समझाऊंगा ये चीज, अभी के लिए इसको जाने दो। ट्रांसफर फंक्शन पे भी आऊंगा, रीजन ऑफ कन्वर्जेंस भी बताऊंगा, लेकिन आप ये समझो laplace की थ्योरी कहां से शुरू हुई। laplace की थ्योरी शुरू हुई आइगन फंक्शन से। आइगन फंक्शन का बेसिक मीनिंग क्या है? When an input is an eigen function, the output produced is of similar form as the input. Output की वही फॉर्म होती है बेटा जो इनपुट की होती है। यही डेफिनेशन है आइगन फंक्शन का, ठीक है। अब बात आती है कि laplace ने laplace transform क्या बोला। देखो ट्रांसफॉर्म जो होता है, कोई भी ट्रांसफॉर्म जब आप पढ़ते हो ना, ये क्या करता है, ये changes the domain of function. इसका काम होता है फंक्शन का डोमेन चेंज करना। सर ये क्या मतलब हुआ डोमेन चेंज करना, इस बात का क्या मतलब है भाई? देखो इस बात का बड़ा सिंपल सा मतलब है, किसी भी फंक्शन का डोमेन क्या होता है। बचपन में जब हम फंक्शन पढ़ते हैं तो डोमेन क्या होता है? डोमेन का मतलब होता है the range of values of the independent variable that can be substituted in the function. अगर कोई फंक्शन बना रहे हो उसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल की क्या वैल्यूज आप डाल सकते हो, that is called as a domain. क्या कहलाता है वो बेटा? वो कहलाता है डोमेन। तो ट्रांसफॉर्म डोमेन चेंज कर देता है। इसका क्या मतलब हुआ? देखो यहां पे एक होता है बेटा मेरे बच्चे, एक होता है टाइम डोमेन। क्या होता है? टाइम डोमेन, यानी एक फंक्शन जिसका इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है टाइम, जिसका इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है एक टाइम, ठीक है। तो यहां पे इसको चेंज करता है एस डोमेन में। अब ये एस डोमेन क्या चीज है? एस डोमेन का मतलब है इंडिपेंडेंट वेरिएबल एस। समझ रहे हो डोमेन चेंज का क्या मतलब है? डोमेन यार बेसिकली समझो एकदम मैथमेटिकल टर्म्स में, डोमेन का मतलब होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो अगर आप फंक्शन का इंडिपेंडेंट वेरिएबल ही बदल देंगे तो इसको क्या बोला जाएगा? Change of domain. तो जो फोरियर ट्रांसफॉर्म होता है ना, वो एक्चुअली चेंज करता है टाइम से फ्रीक्वेंसी में। laplace किसमें चेंज करता है? टाइम डोमेन से एस डोमेन के अंदर। तो laplace का एक्सप्रेशन हमारा क्या होता है, देखो हम ये लिखते हैं H of S is integral minus infinity to infinity H T E to the power minus S T D T. इसको बायलेटरल laplace भी बोलते हैं, लेकिन ये मैं आपको आगे की क्लास में बताऊंगा, अभी नहीं, ठीक है। बायलेटरल यूनिलेटरल, लेकिन आप ये समझो, ये है बेटा आपका laplace transform का डेफिनेशन। अब आप यहां पे अगर देखें, यहां पे राइट हैंड साइड पे इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन है, टी है। एच के अंदर क्या लिखा है, टी लिखा है। लेफ्ट हैंड साइड पे एच के अंदर क्या लिखा है, एस लिखा है। इसका मतलब है यहां पे वेरिएबल है एस और यहां पे वेरिएबल है टी। दूसरी बात, जब भी आप टाइम डोमेन यूज करते हो बेटा तो आप लोअर केस लेटर यूज करते हो, एच टी में देखो, और जब आप एस डोमेन यूज करते हो तो वहां पे आप अपर केस लेटर यूज करते हो। टाइम डोमेन में लोअर केस से रिप्रेजेंट करते हैं और ट्रांसफॉर्मेशन के बाद अपर केस को यूज करते हैं। यहां पे एस क्या होता है बेटा, एस को लिखा जाता है सिग्मा प्लस जे ओमेगा। ये ओमेगा वही है बेटा फ्रीक्वेंसी, बट पता है क्या होता है, फोरियर ने जो लिया था ना वैल्यू, फोरियर ने जे ओमेगा टी का यूज किया था, यानी फोरियर ने क्या लिया था, सिर्फ imaginary part J omega. Laplace ने बस क्या एक्सटेंड कर दिया कि अगर फोरियर इमेजिनरी ले सकता है तो मैं उसमें रियल जोड़ के कॉम्प्लेक्स बना दूंगा, मैं इसको कॉम्प्लेक्स नंबर बना दूंगा। मेन चेंज ये किया था laplace ने, समझ रहे हो, laplace ने फोरियर के ट्रांसफॉर्म को जनरलाइज किया था। जब फोरियर ने ट्रांसफॉर्म दिया था ना तो उसने जे ओमेगा का यूज किया जो कि था प्योरली इमेजिनरी, यानी फोरियर ने जो वेरिएबल यूज किया, फोरियर ने जो डोमेन यूज किया, that was purely imaginary domain. लेकिन laplace ने क्या बोला, प्योरली इमेजिनरी का जनरल फॉर्म कॉम्प्लेक्स हो सकता है, इसमें अगर सिग्मा को जीरो कर दूंगा तो इमेजिनरी, ओमेगा को जीरो कर दूंगा तो रियल। तो हमने क्या किया, हमने रियल और इमेजिनरी दोनों का यूज करके ओवरऑल एक कॉम्प्लेक्स नंबर जनरेट कर दिया, तो जनरलाइज कर दिया ना laplace ने इसको। तो बेटा जब बात होती है ना देखो एस डोमेन की, तो यहां पे बात होती है एस प्लेन की, यहां पे बात होती है बेटा एस प्लेन की। स्वयं देखो यार, अगर ब्लैक बैकग्राउंड पे पढ़ाएंगे ना, फिर नोट्स वोट्स का फंडा भूल जाना, फिर नोट्स आप प्रिंट नहीं ले पाओगे, उसका कुछ भी नहीं कर पाओगे। मुझे कोई दिक्कत नहीं है ब्लैक बैकग्राउंड में पढ़ाने में, ठीक है। इसको हम कहते हैं बेटा एस प्लेन। इसकी जो एक्स एक्सिस होती है that is real part of S which is sigma, और वाई एक्सिस जो होती है वो होती है इमेजिनरी पार्ट ऑफ एस यानी जे ओमेगा, ठीक है। और मैं आपको एक चीज बताऊं बेटा कि ये जो फोरियर ट्रांसफॉर्म होता है, फोरियर ट्रांसफॉर्म ये एक स्पेशल केस होता है laplace का, तो can be derived from Laplace transform from Laplace transform, ठीक है, keeping sigma equal to zero और s equal to j omega. सही है, s को j omega रख लो यार। लेकिन देन अगेन बेटा, देन अगेन आप s की कोई भी वैल्यू तब रखोगे विच इज अलाउड। मतलब क्या होता है, देखो एक फंक्शन में ना ऐसा नहीं होता इनपुट में कोई भी वैल्यू लगा दो। फंक्शन में जो इनपुट होता है वो इनपुट, ठीक है, वो इनपुट क्या होता है, इनपुट की रेंज डिफाइंड होती है, यानी कि इनपुट की कुछ ही ऐसी वैल्यूज होती हैं जिन्हें अप्लाई करना अलाउड होता है। उसके अलावा जो भी इनपुट्स होते हैं ना उन्हें अप्लाई करना आपको अलाउड नहीं होता। तो हम ये कहेंगे provided, provided sigma equal to zero belongs to ROC. ROC क्या है भाई? आरओसी है region of convergence. Region of convergence का मतलब क्या होता है? ये वो वैल्यूज होती हैं बेटा इंडिपेंडेंट वेरिएबल की जिन पे की फंक्शन की वैल्यू डिफाइंड है। जैसे एक एग्जांपल लो, मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं। मान लो फंक्शन ऑफ एक्स है वन बाई एक्स या लॉग एक्स है, ठीक है, तो it is defined, defined for all x greater than zero. X को ना जीरो या नेगेटिव नंबर लिख ही नहीं सकते, तो ये क्या हो गया, यही है बेटा called as ROC in Laplace transform. समझ में आ गई मेरी बात? मैं क्या कह रहा हूं, laplace transform में जो वेरिएबल है ना वो है एस। एस की कौन सी वैल्यू फंक्शन में रखना अलाउड है वही है आरओसी। एस की कौन सी वैल्यू फंक्शन में रखना अलाउड है वही है आरओसी। बट एस जो है ना, एस एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। यहां पे तो मैंने जो आपको एफ एक्स बताया, ठीक है, जो मैंने आपको एफ एक्स बताया उसमें एक्स तो एक रियल नंबर था, बट अगर laplace में जाओगे तो जो वेरिएबल एस है, एस जो है आपका क्या है, एक कॉम्प्लेक्स वेरिएबल है। तो कॉम्प्लेक्स वेरिएबल की कौन-कौन सी ऐसी वैल्यू है जो फंक्शन में पुट करने से फंक्शन एक ठीक वैल्यू देता है, इंफिनिटी नहीं चला जाता, अनडिफाइंड नहीं हो जाता, उसको सबको क्या बोलते हैं बेटा, आरओसी। बात समझ में आ रही है सबको? आरओसी का मतलब बताओ सभी लोग क्या होता है? आरओसी का मतलब होता है फंक्शन की कौन सी, सॉरी, इंडिपेंडेंट वेरिएबल की कौन सी वैल्यूज फंक्शन में रखना अलाउड है जिससे कि फंक्शन आपको एक फाइनाइट वैल्यू देगा, फंक्शन अनडिफाइंड नहीं बनेगा। ठीक है, चलो बेटा अभी इस पे साइनोसोइडल पे नहीं जा रहे, अभी तो मैं ट्रांसफर फंक्शन पे भी नहीं आया, तो साइनोसोइडल की क्या बात करूं।
ठीक है, अब जरा ये देखो, e to the power minus a t u t, इसका laplace निकालना है। वैसे निकालते हैं बेसिक से, कैसे? एफ ऑफ एस, ये फंक्शन हुआ, मैंने आपको क्या बताया कि इसमें मल्टीप्लाई करना है e to the power minus s t और इंटीग्रेशन। अब बेटा ये जो ut होता है, ut फंक्शन तो आप लोग जानते होंगे, यूनिट स्टेप सिग्नल में बेसिक फंक्शंस में पढ़ाया जाता है। It is zero for all t less than zero and one for all t greater than zero. Zero पे अनडिफाइंड होता है, जीरो से पहले जीरो, जीरो के बाद वन। अब ये मत कहना सर जीरो पे हाफ होता है, वो हैवी साइड स्टेप फंक्शन होता है, बट ये जो नॉर्मल यूनिट स्टेप फंक्शन होता है ना, ये जीरो पे अनडिफाइंड माना जाता है। तो अब ये जीरो के आगे ही जब वन है, देखो जीरो के पहले ये जीरो है ना, तो जब आप इंटीग्रेशन में माइनस इंफिनिटी से जीरो जाओगे तो ये वैल्यू जीरो रहेगी, जिससे ओवरऑल वैल्यू आ गई जीरो। और जब आप जीरो से इंफिनिटी जाओगे तो ये वैल्यू होगी वन, तो आपने इसको वन रख दिया। समझ में आई बात? बेसिकली इंटीग्रेशन दो पार्ट में तोड़ लिया, माइनस इंफिनिटी से जीरो और जीरो से इंफिनिटी। ठीक है, अब एक्सपोनेंशियल का इंटीग्रेशन क्या होता है भाई? ये जो माइनस साइन आ रहा है ना, इसको लिमिट्स में कैसे यूज करते हैं ना कि पहले लोअर लिमिट रख लो और बाद में अपर लिमिट, है ना, पहले लोअर लिमिट रख लो और बाद में अपर लिमिट रख लो, इस टाइप से यूज कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा one by s plus a, infinity पे जीरो चला जाएगा ना, यहां पे इंफिनिटी डालने से e की पावर माइनस इंफिनिटी जीरो, लेकिन यहां पे बेटा ऐसा तब होगा provided s plus a is greater than zero, यही कहलाता है आर ओ सी। बात को समझिए मेरे बच्चों, बात को समझिएगा। यहां पे हुआ क्या देखो, आपने बोला इंफिनिटी डालने पे जीरो जाएगा, कैसे बोला? आपने बोला e की power minus infinity sir zero है, तो आपने ये मान लिया ना कि s प्लस ए पॉजिटिव था। मान लो s प्लस ए नेगेटिव होता, मान लो s प्लस ए नेगेटिव होता तो माइनस माइनस प्लस, तब तो ये e की पावर इंफिनिटी इंफिनिटी बन जाता।
ठीक है, तब तो e की पावर इंफिनिटी क्या बन जाता, इनफाइनाइट। लेकिन अभी आप जीरो कह रहे हो, किस बेसिस पे कह रहे हो कि ये s प्लस ए पॉजिटिव होगा तो ये वैल्यू नेगेटिव आएगी। तो यही तो है बेटा आरओसी। आरओसी का मतलब s की क्या रेंज है, s की कौन सी वैल्यूज हैं जिस पे laplace एग्जिस्ट करेगा, s की ऐसी क्या कंडीशन है जिसको अगर डिफाइन कर दे तो हम ये कह सकते हैं Laplace will be finite, that is called as ROC. अब कुछ laplace की प्रॉपर्टीज बेटा, जैसा मैंने बोला थोड़ा हमें फटाफट जाना होगा क्योंकि laplace का एप्लीकेशन है कंट्रोल में। laplace पूरा सिग्नल जितना थोड़ी पढ़ेंगे 6-8 घंटे। अब देखो प्रॉपर्टी क्या कहती है, लीनियरिटी बड़ी सिंपल सी प्रॉपर्टी है बेटा, हर ट्रांसफॉर्म में होती है। कहते हैं कि अगर x1t का laplace है x1s और जी x2t का laplace है x2s। अभी मैंने आपको सिस्टम में लीनियरिटी बताई बेटा, वही है घुमा फिरा करके लीनियरिटी हमेशा। तो फंडा ये है कि अगर मेरे भाई आप x1 और x2 को कंबाइन कर लें तब ये भी कंबाइन हो जाते हैं। अच्छा पता है वैसे आपको laplace transform या कोई भी ट्रांसफॉर्म सिर्फ एलटीआई सिस्टम के लिए एप्लीकेबल होते हैं। मैंने अभी आपको एलटीआई सिस्टम पढ़ाया ना, तो एलटीआई सिस्टम के लिए ही ये Laplace transform, Fourier transform, Fourier series, ये सारी चीजें एप्लीकेबल हैं, ठीक है। तभी तभी ये सारे ट्रांसफॉर्म काम करते हैं। बात क्लियर हुई? तो लीनियरिटी क्लियर है। अगर आप दो फंक्शंस को कंबाइन करोगे तो उसी तरह से उनके laplace transform भी आपस में कंबाइन हो जाएंगे। टाइम रिवर्सल, टाइम रिवर्सल का मतलब क्या होता है भाई? इसका मतलब है कि अगर xt का laplace xs होता है तो फिर x ऑफ माइनस टी का क्या होगा? बताओ भाई, किसी को पता है ये प्रॉपर्टी क्या होगा x ऑफ माइनस टी का? अगर मैं टाइम को रिवर्स कर दूं तो मेरे laplace पे क्या फर्क आएगा, बताओ भाई। देखें कौन बताएगा। इसमें होता है x ऑफ माइनस एस, ठीक है। यानी देखो एक एग्जांपल लेता हूं। अभी आपने देखा e की power minus A T U T, इसका laplace था one by s plus a, s greater than minus a, यही था ना, हाँ ठीक है। अब बेटा अगर इसमें टाइम रिवर्सल करते तो आप t की जगह ना माइनस टी डालो तो ए टी हो गया u ऑफ माइनस टी, यहां laplace में क्या होगा, s की जगह माइनस एस, यहां पे भी अगर माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्लियर हो गई बात। S की जगह माइनस एस आ जाता है, तो देखो आरओसी के अंदर भी S की जगह माइनस एस डाला, laplace transform में भी S की जगह माइनस एस डाला। समझ में आया इस प्रॉपर्टी का यूज कैसे करना होता है? तो बहुत सारे बच्चों को देखो यहां तक तो इन्फो रहती है, लेकिन क्वेश्चन में अप्लाई कैसे होगा ये नहीं समझ आता, क्योंकि आरओसी भी बदलता है, आरओसी में भी एस की जगह माइनस एस डालोगे। ठीक है, अगला आता है भाई कॉन्जुगेशन। देखो ये सिग्नल के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। control system में काहे का कॉन्जुगेट, यहां पे क्या कहते हैं कि अगर x का कॉन्जुगेट कर दिया जाए तो इधर भी कॉन्जुगेट हो जाता है, लेकिन ना सिर्फ राइट हैंड साइड पे कॉन्जुगेट होता है बल्कि फंक्शन के अंदर भी s का कॉन्जुगेट करना होता है। इसका क्या मतलब होता है, देखो आप ये जानते हो s होता है सिग्मा प्लस जे ओमेगा, तो ये जो s का कॉन्जुगेट है ना ये होता है सिग्मा माइनस जे ओमेगा। यानी जहां आप s लिख रहे थे, जैसे मान लो यहां पे s प्लस ए है ना, तो यहां आप लिखोगे s कॉन्जुगेट प्लस ए। क्या लिखोगे? S कॉन्जुगेट प्लस ए। पूरे फंक्शन का भी कॉन्जुगेट लेना है, यानी इस पूरे फंक्शन का तो कॉन्जुगेट लोगे ही लोगे, उसके अंदर s का कॉन्जुगेट भी लिया जाएगा। टाइम शिफ्टिंग, ये वाली प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट होती है यार, काफी यूजफुल प्रॉपर्टी है। यहां पे क्या कहते हैं कि xt का laplace अगर x ऑफ s है तो जब x t minus T naught कर दो तो यहां पे ना एक एक्सपोनेंशियल टर्म आ जाती है xs, ठीक है। यहां पे लेकिन ROC remains same, shifting से ना आरओसी पे फर्क नहीं पड़ता। क्लियर हुई बात? तो जब आप x t minus T naught करते हो तो एक्सपोनेंशियल में आता है माइनस एस टी नॉट। क्या आता है? Minus S T naught. ये बात क्लियर हो गई सबको? तो आरओसी लेकिन आपका सेम ही रहता है यहां पे, मेरे हिसाब से सबको क्लियर होना चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है ये। टाइम स्केलिंग, टाइम स्केलिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये कहती है अगर xt का laplace x ऑफ s होगा, टाइम स्केलिंग का मतलब होता है अगर टाइम में आपने t की जगह t में कुछ मल्टीप्लाई करके डिवाइड करके रख दिया, जैसे मान लो x t by two लिखा, तो आप ये कह सकते हो ना at के अनुसार a की वैल्यू हाफ है, t बाई टू का मतलब क्या होता है हाफ इंटू टी। तो आप ये कह रहे हो अगर आपने टाइम में कुछ मल्टीप्लाई कर दिया, at कर दिया, तब इसका laplace क्या आता है, One by mod a x s by a, one by mod a x of s by a. तो ये आ जाता है आपका टाइम स्केलिंग के अनुसार इसका laplace. तो this is very very important. अगर आरओसी की बात करें, चलो मैं आपको एक एग्जांपल से दिखाता हूं। जैसे ये ले, ठीक है, one by s plus two, ROC आएगा s greater than minus two. ये कैसे लिखा सर? बेटा ई की पावर माइनस एटी लिखा था ना, ई की पावर माइनस एटी उसी से लिखा है, ए की जगह टू रख दिया है, ठीक है। अब देखो और समझो, मान लो मैंने फोर टी कर दिया, u two t. Unit step में पता है स्केलिंग से कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, यूनिट स्टेप में स्केलिंग से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अब आप क्या करोगे, इसका laplace आपने टू से मल्टीप्लाई किया है ना, एस की जगह sorry s by two plus two, ठीक है। और one by a, one by a का मतलब हुआ ए है यहां पे टू तो वन बाय टू, तो ये आ गया one by s plus four. और आरओसी में पता है क्या करना रहेगा, एस की जगह एस बाई टू डालोगे, क्योंकि यहां एस बाई टू हो गया ग्रेटर देन माइनस टू, तो s greater than minus four ऐसे होगा। क्लियर हो गई मेरी बात? बात क्लियर हुई सबको? बताओ जल्दी से। मेरे को क्या करना है, एस की जगह एस बाई ए डालना है, बाहर वन बाय ए से मल्टीप्लाई करना है। बेटा यहां पे ए है आपका टू, यहां पे आप ए लेके चले हो टू, तो वन बाय ए माने वन बाय टू से मल्टीप्लाई करना है, तो कितना हो गया one by s plus four. और जो आरओसी था वहां पे भी एस की जगह एस बाय ए यानी एस बाय टू डाला। तो जो चेंज पता है एस वाले वेरिएबल में आएगा ना, वही एस आप आरओसी में भी डालोगे। अगर एस रखा है तो एस ही डालोगे, टू एस हो गया तो टू एस डालोगे, एस बाय टू हो गया तो एस बाय टू डालोगे। कन्वोल्यूशन इन टाइम, ये काफी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है यार। ये प्रॉपर्टी ये कहती है कि अगर भाई तुम्हारे पास दो फंक्शन है जिनका laplace तुमको पता है, एक्स टी और वाई टी है दो फंक्शन, बट ये हमारे कंट्रोल के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है प्रॉपर्टी, याद रहे। तो x t convolved with y t जब करोगे तो इसका laplace क्या आएगा, X S dot Y S.
और पता है ये फोरियर के अंदर भी होता है, ये फोरियर के अंदर भी होता है। और देखो यहां पे आरओसी पे क्या फर्क आता है कि अगर इसका आरओसी है आर वन और इसका आरओसी है are to, ROC माने एस की वो वैल्यू जहां फंक्शन फाइनाइट आता है, एस की वो वैल्यू जहां फंक्शन फाइनाइट आता है। तो बेटा ये प्रोडक्ट तब फाइनाइट होगा जब ये दोनों के दोनों फाइनाइट हो। दो फंक्शन का प्रोडक्ट तब फाइनाइट आएगा जब दोनों फंक्शन फाइनाइट होंगे, जिसका मतलब ये हुआ कि आरओसी आएगा R one intersection R two. Intersection क्यों लेना पड़ रहा है? क्योंकि दोनों फाइनाइट होंगे तभी इनका प्रोडक्ट भी फाइनाइट होगा। तो दोनों सेटिस्फाई होने चाहिए आरओसी, आर वन भी सेटिस्फाई होना चाहिए, are to भी होना चाहिए, दोनों सेटिस्फाई होने चाहिए माने इंटरसेक्शन। क्लियर हो गई बात? तो हमेशा ध्यान रखिएगा बेटा, कन्वोल्यूशन बिकम्स मल्टीप्लिकेशन। चाहे फिर फोरियर हो, laplace हो, कोई भी ट्रांसफॉर्म हो, कन्वोल्यूशन को जब ट्रांसफॉर्म करते हैं ना तो मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट होता है। और ये बहुत बड़ा रीजन है कि क्यों हम ट्रांसफर फंक्शंस की बात करते हैं, क्यों control system में ट्रांसफर फंक्शन अप्रोच से इतना कुछ करते हैं। उसका सबसे बड़ा रीजन यही है कि टाइम डोमेन में जब कन्वोल्यूशन करना पड़ता है, कन्वोल्यूशन काफी लंबा प्रोसेस होता है, दो फंक्शन को मल्टीप्लाई करो, उनको इंटीग्रेट करो, उससे काफी आसान है मल्टीप्लिकेशन। तो इसीलिए तो हम ट्रांसफर फंक्शन अप्रोच डिराइव कर पाए। अब मल्टीप्लिकेशन इन टाइम, अगेन बेटा वही बात है, अगर मल्टीप्लिकेशन हुआ टाइम में तो ये laplace में कन्वोल्यूशन बन जाएगा। तो क्या होता है, अगर आप ऐसे करते हो ना एक्स टी वाई टी, तो ये आता है, ठीक है। यहां पे वन बाई टू पाई जे एक एक्स्ट्रा आता है, बट then again बेटा ये properties are not very very important for our purposes, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन कन्वोल्यूशन इतना नहीं आएगा। बट हाँ चलो कन्वोल्यूशन वाला मैं आपको समझा दूंगा कि यहां से ट्रांसफर फंक्शन पे कैसे गए। जब मैं आपको ट्रांसफर फंक्शन पढ़ाऊंगा ना तो laplace की इस प्रॉपर्टी का मैं आपको यूज करा दूंगा कि सिग्नल एंड सिस्टम में किसी सिस्टम का आउटपुट कैसे निकलता था, फिर वहां पे laplace लेके कैसे हम एस डोमेन में आए और एस डोमेन में ट्रांसफर फंक्शन कैसे डिफाइन हुआ। डिफरेंशिएशन इन टाइम, देखो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसी की वजह से तो डिफरेंशियल, differential equation सॉल्व हो जाती हैं, ये ना हो तो कुछ भी ना हो। तो यहां पे हम क्या कहते हैं, देखो D x t by d t, इसका laplace होता है बेटा S x S minus x of zero plus. ठीक है, ये क्या हुआ, ये जो सेकेंड टर्म आ रही है एस एक्स एस तक तो ठीक था, ये है initial value of X T. क्या है ये? Initial value of X T. समझ में आ रही है बात? एक्स टी की इनिशियल वैल्यू है ये, तो टाइम डोमेन में इनिशियल यानी टाइम में जो जीरो पे वैल्यू होगी just after zero, zero plus का मतलब होता है जस्ट आफ्टर जीरो, तो बेटा जीरो प्लस पे जो वैल्यू होगी वो सब्ट्रैक्ट करनी पड़ेगी एस एक्स एस में से। ठीक है, अब देखो यहां पे अगर मैं एनथ ऑर्डर डेरिवेटिव ले लूं, और मेरे बच्चों ये चीज की चिंता छोड़ दो कितना सिलेबस होगा कितना नहीं होगा, पहले पढ़ना तो शुरू करो। तुम समुद्र में उतरने से पहले ही गहराई नापते रहोगे, किनारे पे खड़े हुए कभी उतरोगे नहीं, तो तैरना कभी सीखोगे भी नहीं। तुम लोगों को क्या है ना, इंफॉर्मेशन बहुत सारी चाहिए, बस पढ़ना नहीं है। एक बार ये संतुष्टि मिल गई ना, सारा सिलेबस कराया जाएगा, फिर सब आराम से बैठेंगे। अब सर तो करा ही रहे हैं, हमारा क्या है, हम तो कर ही लेंगे, आज नहीं तो कल कर लेंगे। सर करा रहे हैं ना, हम उसमें खुश हैं बहुत। अरे भाई मेरी मेहनत से रैंक आती होती तो बात ही क्या थी, मेहनत तो तुम्ही को करनी है, तो पढ़ो ना बैठ के, पढ़ाया जा रहा है तो पढ़ना नहीं है। तो देखो इस टाइप से चलता रहता है बेटा। तो यहां पे ना ये मत सोचना x की पावर n माइनस वन, इसका मतलब है n माइनस वनथ ऑर्डर डेरिवेटिव। तो देखो जितने ऑर्डर के डेरिवेटिव का आपको laplace निकालना है उतनी सारी इनिशियल कंडीशन आपको चाहिए होती है। ठीक है, उतनी सारी इनिशियल कंडीशन आपको चाहिए होती है। हाँ बेटा सेकंड ईयर में ज्वाइन कर सकते हो। बात क्लियर हो गई। तो ये प्रॉपर्टी वीवीआई लिखा है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये कंट्रोल में मैथ्स में ये प्रॉपर्टी सबसे ज्यादा काम आएगी। इवन पता है बहुत बार gate में ऐसा देखा भी जाता है, जैसे डिफरेंशियल इक्वेशन का सवाल आ गया तो आप कर दो उसको laplace से खत्म कर लो, निपटा लो, उसमें कोई टाइम थोड़ी लगना है। तो उसके लिए लेकिन laplace ऐसे लिखना पड़ेगा एक एक डेरिवेटिव का। इंटीग्रेशन इन टाइम, तो यहां पे देखो क्या होता है, minus infinity to t x tau d tau. ठीक है, तो इसका laplace होता है एक्स एस अपॉन एस। देखो जैसे यहां पे एस मल्टीप्लाई हुआ है ना, यहां डिवाइड हो रहा है, क्योंकि इंटीग्रेशन का उल्टा है डिफरेंशिएशन। और माइनस इंफिनिटी से जीरो तक जो भी एक्स का एरिया है दैट डिवाइडेड बाय एस।
ठीक है, तो माइनस इंफिनिटी से टी तक था ना, तो माइनस इंफिनिटी से जीरो वाला एरिया ऐड करके आप एस को डिवाइड करोगे। अगर यही जीरो से होता, अगर यही जीरो से होता तो सिर्फ एक्स एस बाय एस बनता, क्योंकि फिर माइनस इंफिनिटी से जीरो वाला एरिया लेना ही नहीं था ना। रवि कह रहे हैं सर डिसाइड कैसे करेंगे कितने ऑर्डर तक। देखो जैसे मान लो ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव होता रवि, तो यहां लिखते S square x S minus S x zero, S की पावर वन आ गई ना, यहां पे एस की पावर जीरो है, अगर आप ध्यान दो, एस की power one x zero minus S की पावर जीरो एक्स डैश जीरो। समझ में आया? एस की पावर जीरो तक जाना है और कहां से शुरू करना है, एस की पावर एन से। तो अगर ये आपका सेकंड डेरिवेटिव है, मैं यहां लिख देता हूं छोटा सा, आपको समझ आ जाएगा कैसे सोचा जाता है। D square x t by d t square, तो पहले एस स्क्वायर से शुरू करना, एक्स एस, फिर एक पावर घटा लो एक्स जीरो, फिर एक पावर और घटा लो एक्स डैश जीरो, बस और आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। एस की नेगेटिव पावर में थोड़ी हमें जाना है। बात क्लियर हो गई कैसे डिसाइड होता है कहां तक? हाँ, ये laplace सिग्नल और मैथ्स में डायरेक्टली यूज हो जाएगा। हाँ जी, I am currently in second semester of third year joining Unacademy. हाँ बेटा कवर कर सकते हो बिल्कुल, yes you can cover for GATE 23। Differentiation in frequency, तो देखो यहां पे क्या होता है, यहां पे फंडा ये होता है कि अगर xt का laplace है आपके पास xs, तो हम कहते हैं टी एक्स टी का laplace क्या होता है, minus d by d s of x s. तो यानी कि जब आप यहां पे t से मल्टीप्लाई कर देते हो बेटा, t से अगर मल्टीप्लाई कर देते हो तो minus d by d s. First term में जीरो नहीं लिखा गया, लिखा तो है जीरो, लिखा तो है भाई, ये तो x ऑफ s है ना, इसमें जीरो थोड़ा ना लिखेंगे, ये तो ट्रांसफॉर्म है, ये xt का ट्रांसफॉर्म है xs, जो xt एक फंक्शन है उसका ट्रांसफॉर्म है xs। देखो मैं इसका एग्जाम्पल भी दे देता हूं तुम्हें। एग्जाम्पल देखो, जैसे e to the power minus two t u t, इसका है suppose one by s plus two, यही होता है ना, ये xt है। अब अगर मैं तुमसे कहूं d square x t by d t square, तो तुम क्या लिखोगे, s square x s minus s x zero minus x dash zero. अब इसमें x ऑफ जीरो, अगर आप इसके अंदर जीरो डालोगे तो ये आएगा वन, और x डैश टी अगर निकालोगे इसका डेरिवेटिव तो इसमें अगर जीरो डालोगे भाई तो ये आएगा माइनस टू। तो ये वैल्यूज आप यहां पे डाल दो। अब समझ में आ गया? अब समझ आ गया प्रॉपर्टी कैसे यूज होगी। पहले आपको xt का laplace पता होना चाहिए जो s स्क्वायर में आप मल्टीप्लाई करोगे। क्लियर हुआ? ठीक है। अब ये वाला बेटा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं वी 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 आई लिखूंगा, very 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 important, final value and initial value theorem. अब ये क्या है? ये कहती है अगर फंक्शन की टाइम डोमेन में, अगर फंक्शन की टाइम डोमेन में वैल्यू चाहिए जीरो पे या इंफिनिटी पे, तो उसे laplace transform से कैसे निकाले। मान लो मेरे पास फंक्शन टाइम डोमेन में पता ही नहीं है मुझे, मुझे ये नहीं पता एक्स ऑफ टी क्या है, मुझे उसका ट्रांसफॉर्म पता है। अब मैं ये जानना चाहता हूं कि फंक्शन की इनिशियल और फाइनल ये वैल्यूज कितनी होंगी अगर मैं इसको laplace की मदद से निकालूं। अगर मैं laplace की मदद से निकालूं तो ये वैल्यूज क्या होंगी, तब वहां ये थ्योरम यूज होती है। अब देखो इनिशियल वैल्यू थ्योरम के लिए कंडीशन ये होती है, we need to have a proper function. Proper function का क्या मतलब होता है बेटा? इसका मतलब होता है order of numerator, order of numerator is less than order of denominator. Order of numerator is less than order of denominator. तो बेटा अगर न्यूमरेटर का ऑर्डर यानी न्यूमरेटर में जो s की पावर है अगर वो डिनोमिनेटर में s की पावर से कम हो गई तो हम उसके लिए ही ये इनिशियल वैल्यू थ्योरम यूज करेंगे। अब ये थ्योरम हमें क्या सिखाती है? ये कहती है भाई कि अगर x ऑफ जीरो प्लस चाहिए तो आपको करना पड़ेगा लिमिटिंग। देखो अगर टाइम में जीरो लोगे तो s में इंफिनिटी, s एक्सेस, ठीक है। लेकिन याद रहे ये थ्योरम सिर्फ कहां लगेगी, जहां order of numerator is less than order of denominator. अगर सर ऐसा नहीं हुआ तो मैं क्या करूं? अगर सर ऐसा नहीं हुआ तो मैं क्या करूं बेटा? तो मैं कहता हूं if condition is not satisfied, अगर आपकी कंडीशन सेटिस्फाई ना हो पाए, then take inverse Laplace, inverse Laplace transform and solve in time domain. ठीक है, तो आप टाइम डोमेन में आंसर निकालिए फिर inverse laplace लेकर के। बात क्लियर है? अगर कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगी तो आप टाइम डोमेन में आंसर निकालेंगे by taking inverse Laplace. What about final value theorem? Final value theorem, अब यहां पे हम क्या कहते हैं, यहां पे भी देखो दो कंडीशन होती हैं, एक तो प्रॉपर फंक्शन, दूसरी एक और कंडीशन आती है all poles must lie in LHP with at most one pole at origin. मतलब कि पोल क्या होता है, देखो पोल का मतलब समझिएगा बच्चों, पोल का मतलब है जहां पे आपका फंक्शन का डिनोमिनेटर जीरो हो जाए, जहां laplace transform का डिनोमिनेटर जीरो आ जाता है ना, उसे पोल कहते हैं। तो ये जो पोल्स हैं ये लेफ्ट हाफ प्लेन में आने चाहिए। इसका मतलब है लेफ्ट हाफ प्लेन का कि जो भी पोल है उसका एस का रियल पार्ट नेगेटिव होना चाहिए। रियल पार्ट नेगेटिव होगा तभी तो एक्स एक्सिस पे लेफ्ट में जाएगा। एक्स एक्सिस पे लेफ्ट हाफ में कब जाएगा? जब रियल पार्ट नेगेटिव होगा। तो अब हम यहां पे क्या कहते हैं, x of infinity is limiting s tending to zero s axis. But याद रहे ये दो कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। और अगर अगेन बेटा ये ट्रू ना हो तब क्या करें? तब बेटा फिर से कंडीशन सेटिस्फाई ना होने पे टाइम डोमेन में लाएं और उसके अंदर वैल्यू पुट कर दें। टाइम डोमेन में आके टी की वैल्यू इंफिनिटी डाल दो। बेटा ये क्लास डेली शाम छह बजे स्टार्ट होती है, ठीक है। Sai Prasad, there is still no course on ISRO. Once the dates are announced, we might launch a test series और we might launch a short course. जरा ये देखो, XS is 4 by s square minus s is the Laplace transform of xt. What will be its final value? अब जरा ये देखिए बेटा, इसका डिनोमिनेटर आप लोग नोटिस करो क्या है, s, s minus one. अब यहां पे डिनोमिनेटर को अगर आप जीरो कर दो तो आपको पोल मिलेंगे, एक तो मिलेगा ओरिजिन पे s आ रहा है जीरो और एक मिलेगा वन पे, ठीक है। तो ये जो वन है ये तो पॉजिटिव है, तो यानी राइट हाफ प्लेन में लाई करेगा। तो यहां पे फाइनल वैल्यू थ्योरम तो नहीं लग सकती, यहां पे फाइनल वैल्यू थ्योरम तो नहीं लग सकती। लेफ्ट हाफ में कहां पे होगा? देखो मतलब ये है, अभी मैंने आपको एस प्लेन पढ़ाया था ना यार, अभी मैंने आपको एस प्लेन पढ़ाया था, तो देखो ये होता है सिग्मा जे ओमेगा, तो ये राइट हाफ प्लेन होता है बेटा, और इधर होता है लेफ्ट हाफ प्लेन। अब देखो आपका एक पोल ओरिजिन पे आ रहा है और एक वन पे आ रहा है, तो राइट हाफ में घुस गया ना, तो फाइनल वैल्यू थ्योरम नहीं लगेगी। अगर यही माइनस वन पे आ रहा होता तो ये लेफ्ट साइड होता। लेफ्ट साइड किसके? Left half of Y axis. Y के लेफ्ट में अगर पोल आया तो फाइनल वैल्यू लग सकती है, वाई के राइट में अगर एक भी पोल चला गया तो फाइनल वैल्यू थ्योरम नहीं लगेगी। ये मत सोचना फाइनल वैल्यू निकाल ही नहीं सकते, फाइनल वैल्यू आ सकती है लेकिन थ्योरम से नहीं आएगी, ठीक है। तो यहां पे क्या कहोगे, final value theorem can not be applied. बात समझ में आ गई? आंसर तो निकाल सकते हैं, बस थ्योरम से नहीं निकाल सकते हैं। अब क्या करा जाए भाई? करा ये जाए कि इस फंक्शन को ब्रेक कर लिया जाए। कैसे? देखो इसको ऐसे लिख लो, पार्शियल फ्रैक्शन भी मैं आपको सिखा दूंगा, कोई घबराने वाली बात नहीं है, कल के लेक्चर में करा दूंगा पार्शियल फ्रैक्शन। तो यहां से पता है अगर एक्स टी निकालोगे इनवर्स लेके तो ये बनेगा। अब x इंफिनिटी अगर निकालोगे ना तो e की पावर t के कारण ये इंफिनिटी जाएगा, तो आपको टाइम डोमेन में आके करना पड़ेगा, ठीक है। वन से राइट साइड में तो लग सकती है ना सर, मतलब मैं समझा नहीं, वन से राइट साइड में तो लग सकती है। फाइनल वैल्यू थ्योरम के लिए कंडीशन ये होती है कि सारे पोल वाई एक्सिस से लेफ्ट में ही होने चाहिए, एक भी पोल अगर वाई एक्सिस के राइट में लाई कर रहा है तो थ्योरम नहीं लगेगी। ये क्लियर हो गया क्वेश्चन? ये जो लिखने का तरीका है ना, इसे पार्शियल फ्रैक्शन कहते हैं। मैं पार्शियल फ्रैक्शन आपको कल के लेक्चर में कवर करा दूंगा। अब ये देखो जरा, ट्राई करो। Initial and final value for the following, come on everyone, फटाफट से कर दो यार इसको। चलो देखें, पहले वाले पार्ट का निकाल दो यार, इसमें s प्लस वन और s प्लस वन तो कट ही रहे हैं, तो वन बाय एस आ रहा है। यहां से तो पता है कोई भी बच्चा ये बता सकता है कि वाई टी जो है वो यू टी है, वन बाय एस किसका laplace है, यू टी का। तो इनिशियल वैल्यू जीरो के जस्ट बाद वन होती है, इन्फिनिटी पे भी क्या आती है, वन आती है। चाहे तो थ्योरम लगा लो यार, चाहे तो थ्योरम लगा लो, समझ रहे हो, थ्योरम लगाओगे तो भी दोनों वैल्यू वन ही आएंगी, थ्योरम नहीं लगाओगे तो भी वन आएंगी। अब इस पे आओ यार, इस क्वेश्चन पे आओ। ये प्रॉपर है, डिनोमिनेटर में s की पावर थ्री बन रही है, ध्यान से देखो, s into s square, s की पावर थ्री बन रही है और यहां s की पावर वन है, तो डिनोमिनेटर में s की पावर ज्यादा होनी चाहिए। अब इसके बिहाफ पे अगर इनिशियल वैल्यू निकाली जाए तो क्या कंडीशन थी, limiting s tending to infinity s y s। अब यार अगर s मल्टीप्लाई कर दोगे तो ऊपर तो s की जो हाईएस्ट पावर है वो कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। S मल्टीप्लाई किया ना ये वाला s, और नीचे कितनी है, नीचे पावर है थ्री, तो ये तो जीरो जाएगा। जब नीचे s का क्यूब है ऊपर s का पावर टू है तो इंफिनिटी रखने पे जीरो जाएगा। अब फाइनल वैल्यू के लिए एक और कंडीशन चेक करते हैं, इसका डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर आप लिखोगे ऐसे, जीरो किया तो बेटा इसके दो पोल आएंगे, s इक्वल टू जीरो और s plus minus J two. कैसे, s स्क्वायर प्लस फोर को जीरो करके। अब ये जो दोनों पोल हैं प्लस माइनस जे टू, ये इमेजिनरी पे लाई कर रहे हैं, तो बेटा यहां पे final value theorem can not be applied. Condition ये थी कि सारे पोल लेफ्ट हाफ में होने चाहिए, हद से हद एक पोल ओरिजिन पे आ जाए, इससे ज्यादा कुछ भी हमने कंडीशन नहीं दी। हमने बोला या तो सारे लेफ्ट में, और ज्यादा तुम्हें छूट चाहिए तो चलो ठीक है, चलो ठीक है, एक पोल आप ओरिजिन पे भी डाल देना, ज्यादा से ज्यादा, इतना हमने छूट दिया था। लेकिन ये तो हमारी छूट का फायदा उठा लिया, ये तो इमेजिनरी पे दो पोल डाल दिया भाई, इमेजिनरी पे बर्दाश्त नहीं है, हम नहीं लगाएंगे फाइनल वैल्यू थ्योरम। बात समझ में आ गई? प्रॉपर फंक्शन चेक करना है, पोल्स की लोकेशन चेक करनी है, तब फाइनल वैल्यू थ्योरम लगेगी, ठीक है। अब चलो ये वाला टॉपिक फिर मैं आपको कल कराऊंगा, आरओसी वगैरह, ठीक है।
और ये चलो कर लेना यार, ये असाइनमेंट मैं आपको दे दूंगा। ये असाइनमेंट जब आप नोट्स डाउनलोड करोगे ना तो आपको ये असाइनमेंट मिल जाएगा, ये आप बना लेना। अगर कुछ अटकेगा तो कल देख लेंगे, ठीक है। आंसर कीज भी दे रखी है। अब देखो जो कोई बच्चा Unacademy ज्वाइन करना चाहता है ये जान लो बेटा, 20% ऑफ चल रहा है अभी, ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल तक है। और अगर आपको तैयारी करनी है, मेरा अभी EMFT चल रहा है, इसके बाद नेटवर्क आने वाला है, कल से बेटा मैं इलेक्ट्रोस्टैट तैयार शुरू कराऊंगा। तो अगर आप आज भी ज्वाइन करते हो तो मेरे साथ EMT एकदम बेसिक से कर सकते हो, लेकिन कोड याद रहे अंकित ESE, इस कोड से डबल बेनिफिट है। एक तो ये है कि देखो आपको कंसिस्टेंट बेसिस पे क्लासेस मिलेंगी। आप जब भी आओगे ना Unacademy पे तो आप एक चीज जरूर देखोगे, सुबह सात बजे मैं आपको क्लास लेता मिलूंगा एंटायर ईयर में। यहां पे आपको मैं कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स भी कराऊंगा और लास्ट में सारे सब्जेक्ट मैं खुद आपको रिवाइज कराऊंगा, ये फायदा है। दूसरा क्या है, आप कभी भी कभी भी आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो, कभी भी आपको कोई गाइडेंस की जरूरत है मेरी टीम के थ्रू आप मेरे साथ कॉल पे आ सकते हो। That is the benefit of this code. और देखो यार आपके लिए टेस्ट सीरीज भी हमने लॉन्च किया हुआ है, जिसके अंदर हम आपको अभी मैक्सिमम डिस्काउंट दे रहे हैं। और इसके अंदर आपके पास है topic test, subject test, multi subject test, mock test, सारे टेस्ट हैं। तो जो भी चीजें आप पढ़ रहे हो यूट्यूब पे उसके साथ साथ आप टेस्ट सीरीज दे सकते हो। और पता है अभी अभी इसी मंथ control system के टेस्ट लाइव हुए हैं, आपको बहुत मदद मिलेगी। नोट्स बेटा मैं Unacademy कम्युनिटी पे डालता हूं, वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। सीधे कम्युनिटी पे पीडीएफ ओपन नहीं होगी रवि, उसका प्रीव्यू नहीं मिलेगा, उसे डाउनलोड कर लेना। बड़ी पीडीएफ होती है इसीलिए प्रीव्यू नहीं होती है। और देखो हमने स्टडी मटेरियल भी लॉन्च कर दिया है बेटा GATE वाले बच्चों के लिए। ये स्टडी मटेरियल लेकिन प्लस और आइकॉनिक वाले बच्चों के लिए है। ये स्टडी मटेरियल में जो है ना टॉप टीचर्स आपके इसको रिकमेंड करते हैं, बहुत डिटेल में इसके अंदर सारा सिलेबस कवर किया गया है। हर टॉपिक के बाद सॉल्व एग्जाम्पल्स हैं जिनसे आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल एकदम नेक्स्ट लेवल जा सकती है। चैप्टर वाइज चैप्टर के एंड में आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन दिए गए हैं, आप इसे कहीं भी कभी भी रेफर कर सकते हो क्योंकि ऐप पे अवेलेबल है। तो ये मटेरियल ना आपके लिए बहुत अच्छा सप्लीमेंट बन जाता है जब आप तैयारी करते हो। स्वयं बेटा आपके अलावा कोई भी ब्लैक बैकग्राउंड नहीं कह रहा है। अब आउट ऑफ हंड्रेड टू हंड्रेड स्टूडेंट एक बच्चे के लिए तो बैकग्राउंड नहीं चेंज करेंगे ना यार, ठीक है। और देखो जो भी बच्चा GATE आइकॉनिक का Subscription लेता है एक साल या उससे ज्यादा का, उनको ये स्टडी मटेरियल ना घर पे डिलीवर कराया जाएगा, पूरा पूरा का पूरा हार्ड कॉपी में। और देखो ये नया बैच स्टार्ट हुआ यार ट्वेंटियथ अप्रैल से, जिसमें ईएमटी मैंने स्टार्ट किया है, एनालॉग सिद्धार्थ सर ने स्टार्ट किया है, बीवी रेड्डी सर ने नेटवर्क स्टार्ट किया है। तो ये तीन टीचर्स मिलके आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। तो आप लोग अगर Unacademy ज्वाइन करते हो तो इस बैच का हिस्सा बन सकते हो। और 2024 वाले बच्चों के लिए भी सेम सब्जेक्ट हमने स्टार्ट किया है।
और देखो यार, अगर आपको ये ट्रस्ट नहीं होता कि ऑनलाइन से रैंक आ सकती है तो आप इस साल का रैंक देखो। Unacademy से इलेक्ट्रिकल ईसी में इलेक्ट्रिकल में rank one, rank six, A I R seven, nine, ten, twenty one, thirty one, thirty six, sixty two, sixty eight. तो आप खुद देखो बेटा किस तरह का रिजल्ट प्रोड्यूस किया इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में। This is really really a legendary result, मतलब इससे बेटर रिजल्ट नहीं आ सकता था। और इसीलिए बेटा अगर आप भी चाहते हो रिजल्ट तो स्टडी फ्रॉम टॉप टीचर्स, जो कि आपको Unacademy पे एक साथ मिलते हैं। और अगर Unacademy ज्वाइन करते हो ना तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा बेटा आइकॉनिक लीजिए, क्योंकि आइकॉनिक एक एवरेज बच्चे को भी टॉपर बना सकता है। यहां पे एक पर्सनल कोच होता है जो खुद एक टॉपर है और ये आपको ना स्टेप बाय स्टेप गाइड करेगा कैसे रैंक लानी है। और यहां पे ये आपका ना पूरा टाइम टेबल बनवाएगा, स्टडी प्लान, कब आपको पढ़ना है, कब आपको सोना है, कब उठना है, डेली कितना कवरेज करना है। तो आपको इन सब चीजों में दिमाग नहीं लगाना, फिर बस आपको फोकस्ड होकर मेहनत करनी है। प्लानिंग सारी ये कोच करेगा। टीचर्स आपको मोटिवेट करते हैं स्टडी बूस्टर सेशन में। टेस्ट एनालिसिस आपको दिया जाता है जहां आपकी स्ट्रेंथ वीकनेस बताई जाती है। स्टडी मटेरियल आपके घर पे डिलीवर कराया जाएगा और डाउट क्लियरिंग एजुकेटर भी होंगे, तो आप कोच के साथ one to one session set करके डाउट्स भी पूछ सकते हो। अगर आइकॉनिक अफोर्ड ना कर पाओ तो प्लस पे आ जाओ। प्लस के सारे बेनिफिट आइकॉनिक को भी मिलेंगे, ठीक है। जो कोई प्लस वाला बच्चा होगा उसको जो कुछ मिल रहा है वो आइकॉनिक वाले बच्चे को बाय डिफॉल्ट मिलेगा, लेकिन ये जो बाहर वाले बेनिफिट हैं आइकॉनिक के, ये प्लस में नहीं जाते। प्लस में आपको लाइव और रिकॉर्डेड क्लास मिलती है, हर संडे टेस्ट होता है, सारे कोर्सेज स्ट्रक्चर्ड हैं, कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स भी है, क्रैश कोर्स भी है, रैंक इंप्रूवमेंट बैचेस भी हैं, सारी चीजें हैं। बस आपको जो भी Subscription लेना है बेटा, कोड आपको याद रखना है, that is Ankit E S E, बहुत ईजी है। और देखो यार यहां पे आप ड्यूरेशन सिलेक्ट कर सकते हो बेटा, और अगर आप अभी ज्वाइन करते हो तो आपको ना सिर्फ इस कोड से टेन परसेंट ऑफ मिलेगा बल्कि ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा। Nothing can be better than that. और आप यहां पे ड्यूरेशन डिसाइड कर सकते हो। रवि बेटा देखो, लोन हर एक को नहीं मिलता है, उसका रीजन क्या है कि उसके लिए आपके जो भी सर्टिफिकेट्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, वो चेक किए जाते हैं। तो अगर आप क्वालिफाई करते हो eligibility criteria that you deserve to get a loan, तो ही लोन अप्रूव होता है। ऐसा नहीं कि हर बच्चे के लिए लोन अप्रूव हो जाए। और ये है मेरा टेलीग्राम चैनल भाई, इस टेलीग्राम चैनल को अगर आप ज्वाइन करते हो तो यहां पे मैं आपको डेली क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूं, आपको सभी नोट्स का लिंक प्रोवाइड कर रहा हूं, और साथ ही साथ आपको सारे अपडेट्स मैं यहां पे प्रोवाइड कर रहा हूं। बस आप क्या करो, मोबाइल में टेलीग्राम ऐप डाल लो, फिर इस लिंक को ना ब्राउजर में डालना, कोई भी ब्राउजर हो, गूगल क्रोम जैसे, ये अपने आप टेलीग्राम में खुलेगा, ज्वाइन कर जाना। हाँ बेटा, प्लस से अगर GATE का सिलेबस पढ़ लोगे तो हो जाएगा इसरो भी। और देखो Unacademy पे आके ना आप जितने चाहे उतने डाउट पूछ सकते हो। जैसे यूट्यूब में तो यार रिस्ट्रिक्शन है, मैं आपके कोई न्यूमेरिकल डाउट तो बता नहीं सकता क्योंकि न्यूमेरिकल आप पोस्ट भी नहीं कर सकते, लेकिन Unacademy पे अगर आप आओगे तो कोई भी न्यूमेरिकल का बस फोटो क्लिक करके अपलोड कर देना, ब्रांच अपनी टैग कर देना, जैसे इलेक्ट्रिकल, ये बता देना किस लैंग्वेज में वीडियो सोल्यूशन चाहिए। अगर वैसा क्वेश्चन उससे सिमिलर क्वेश्चन पहले से होगा तो फिर आपको तुरंत मिल जाएगा, और अगर वैसा नहीं होगा तो फिर आपको जो है ना कुछ टाइम बाद उसका सोल्यूशन मिलेगा। और फिर भी अगर आपको सोल्यूशन अच्छा ना लगे तो आप क्या कर सकते हो, आप उसे डाउन वोट कर सकते हो, थम्स डाउन देके ये कह सकते हो कि रिव्यू करो तो आपको नया सोल्यूशन बना के दिया जाएगा। हाय जय। और देखो अगर किसी को कोई भी बात करनी है आप इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कीजिए, ये मेरी ही टीम का नंबर है। अगर आप इस पे कॉल करते हो तो ऑफर से रिलेटेड, जर्नी से रिलेटेड, लेटेस्ट आपके सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी आंसर हो जाएगी, लेकिन कोड ना भूलें Ankit ESE। So thank you everyone, like share subscribe जरूर करें और कमेंट करें कि वीडियो कैसा लगा। अब हम कल मिलेंगे सेम टाइम सेम प्लेस, और कल हम Laplace transform वाइंड अप करेंगे। Let's crack it.